Good evening to everyone. आज हम स्टार्ट करते हैं मल्टीपल चॉइस ऑफ जियोग्राफी। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is not a rabi crop. इनमें से रबी क्रॉप कौन नहीं है? तो कौन नहीं है? नहीं है। Answer is B, maize rabi crop नहीं है। मेज कौन सी क्रॉप है? खरीफ की। खरीफ की फसलें कब बोई जाती हैं? जून महीने में। मेज, मस्टर्ड एंड ग्राम, ये कौन सी फसलें हैं? रबी की फसलें हैं। रबी की फसलें कब बोई जाती हैं? अक्टूबर मंथ में। Which of the following crop is grown in India mainly by dry farming? Bharat का जो सूखा एरिया है उसमें मैक्सिमम कौन सी फसलें बोई जाती हैं? तो कौन सी फसलें बोई जाती हैं? मिलेट्स की। जो ड्राई रीजन है इंडिया का उसमें मेनली मिलेट्स की फसलें बोई जाती है। Answer is A. Which of the following is the major silk producing state in India? जो सिल्क प्रोड्यूसिंग स्टेट है भारत की वो कौन सी स्टेट है? तो कौन सी स्टेट है? Karnataka. Answer is A. Which one of the following states is the largest producer of black peppers in India? जो ब्लैक पेपर है जो सबसे ज़्यादा कौन सी स्टेट में होते हैं? तो कौन सी स्टेट है? Kerala. Answer is B, Kerala. Khetri mines in Rajasthan is known for. जो खेतरी माइंस है राजस्थान में जो किसके लिए जानी जाती है? किसकी माइंस है ये? कॉपर्स की। तो आंसर इज ए। खेतरी जो है माइंस है ये इसमें कॉपर की माइंस ज़्यादा है, तो इसके लिए जानी जाती है कॉपर के लिए Khetri mines. Which of the following atomic power station is not correctly matched? इसमें कौन सा power atomic power station correctly match नहीं है? तो कौन सा नहीं है?
केकरापारा ये कहाँ पड़ता है? गुजरात में, करेक्ट है। नरोरा ये कहाँ पड़ता है? यूपी में, करेक्ट है। कल्पाकम ये कहाँ पड़ता है? तमिलनाडु में। कल्पाकम और कुदनकलम तमिलनाडु में दो पड़ते हैं। दूसरा क्या है? कुदनकुलम, दोनों तमिलनाडु में पड़ते हैं। तारापुर महाराष्ट्र में, करेक्ट है। और कोटा ये राजस्थान में पड़ता है, लेकिन कहाँ दिया है? गोवा। तो आंसर is ये करेक्टली मैच नहीं है। कोटा और रावतवाटा ये दोनों राजस्थान में पड़ते हैं। रावतवाटा ये पड़ते हैं राजस्थान में। तो करेक्टली मैच कौन सा नहीं है? कोटा, ये गोवा में नहीं पड़ता है। Oil was discovered in 1890 in, जो ऑयल की खोज की गई थी 1890 में, कहाँ की गई थी? दिगबोई में। आंसर is B. Digboi कहाँ पड़ता है? असम में, असम, असम स्टेट में पड़ता है। Which one of the following states of India is the largest producer of lignite coal? जो लिग्नाइट कोल है हमारा, ये सबसे ज्यादा कहाँ प्रोड्यूस होता है? कहाँ पे होता है? तमिलनाडु में। आंसर is C. कोल की तीन चार वैरायटी है हमारी, कौन सी है? Anthracite, anthracite, bituminous, lignite and peat. सबसे अच्छा कौन सा कोयला है? एंथ्रासाइट। इसमें कार्बन कंटेंट सबसे ज्यादा होता है। सबसे अच्छा जे है, उससे कम, उससे कम जे। और इंडिया में सबसे ज्यादा यूज होता है बिटुमिनस कोयला।
Which one of the following oil field of India is the oldest and still producing oil? वो भारत की कौन सी ऑयल फील्ड है जो सबसे पुरानी है और अभी भी उसमें ऑयल प्रोड्यूस हो रहा है? तो कौन सी है? दिगबोई। आंसर is B, Digboi. कब इसको डिस्कवरी की गई थी? 1890 में, असम में है जी। Mahatma Gandhi hydro electric project is on which river? Mahatma Gandhi hydro electric project कौन सी रिवर में है? सारावती रिवर में। आंसर is B, Karnataka में। सारावती रिवर कहाँ पर है? कर्नाटका में। और इसके ऊपर एक जोगफाल है, जोगफाल वाटरफॉल, वो भी सारावती रिवर के ऊपर है। The reserve Govind Sagar is on which river in Punjab? जो गोविंद सागर रिजर्व है कौन सी रिवर के ऊपर है पंजाब में? तो कौन सी रिवर के ऊपर है? सतलुज रिवर के ऊपर। Answer is A. Rana Pratap Sagar plant Rajasthan is associated with. जो राणा प्रताप सागर प्लांट है ये क्या है, किसके साथ एसोसिएट है? तो किसके साथ है? हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी है ये, हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी प्लांट। ये किस नदी के ऊपर बनाया गया है? चंबल नदी के ऊपर, चंबल रिवर के ऊपर। In which of the following product has Bangladesh emerge as the main competitor of India in the world market? वह कौन सी चीज है जो भारत का मुकाबला बांग्लादेश करता है वर्ल्ड मार्केट में? तो कौन सी चीज है? जूट। जूट में वर्ल्ड मार्केट में भारत का मुकाबला करता है बांग्लादेश। आंसर is C. तो भारत में सबसे ज्यादा जूट कहाँ पे होती है? वेस्ट बंगाल में। Ankleshwar is in Ankleshwar in India is known for the production of. जो अंकलेश्वर है भारत में किसके लिए जाना जाता है, किसकी प्रोडक्शन के लिए जाना जाता है? तो किसकी, किसके लिए जाना जाता है? पेट्रोलियम के लिए। अंक-, अंकलेश्वर है कहाँ पे है? ये है गुजरात में, गुजरात स्टेट में।
The first oil well in India was dug at, जो पहला ऑयल वेल इंडिया में डग किया गया कहाँ पे? दिगबोई में। Answer is C, Digboi Assam में। If you like this video please subscribe my channel. Thanks for watching.